Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और ECMAScript की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Inheritance की। Inheritance बेसिकली ECMAScript 6 के अंदर, जिसको हम es6 भी कहते हैं, उसमें इंट्रोड्यूस हुआ था। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको नहीं पता कि क्लासेस क्या होती हैं तो आप Inheritance अच्छे से समझ नहीं पाओगे। तो अगर आपको इन क्लासेस के बारे में पढ़ना है तो मैंने लास्ट में ही एक वीडियो बनाई थी, लिंक पूरी playlist का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप देख लीजिएगा, राइट, तभी आपको Inheritance अच्छे से समझ में आएगा। इस वीडियो में करने क्या वाले हैं, समझेंगे Inheritance होता क्या है, पेरेंट क्लास child class बनाएंगे, बाद में पेरेंट क्लास को इनहेरिट करेंगे child class के अंदर, एक कंप्लीट एग्जांपल बन जाएगा, कुछ इंटरव्यू क्वेश्चंस भी इसके अंदर हमें मिल जाएंगे। एक चीज़ और, अगर आप लोग रिएक्ट पे काम कर रहे हो या रिएक्ट सीख रहे हो तो आप लोगों ने एक चीज़ देखी होगी सुपर कीवर्ड, कि वो हम क्यों यूज़ करते हैं। उसका कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे बहुत अच्छे से क्लियर होगा कि हम लोग सुपर क्यों यूज़ करते हैं, राइट। सो अब स्टार्ट करते हैं। This is my output screen और ये मेरे पास inheritance dot H T M L नाम से फाइल है, राइट। इसके अंदर हमारा कोड करेंगे। अच्छा, एक चीज़ और, सबसे पहले थ्योरेटिकल क्वेश्चन पे जाते हैं, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल पे बाद में जाएंगे। Inheritance होता क्या है, पहले एक जर्नल लैंग्वेज में बात कर लूँ। आ, कुछ प्रॉपर्टीज़ फादर से या फिर मदर से उसके चाइल्ड में आते हैं, राइट। जैसे कि किसी का नाक सेम हो जाता है, किसी की आंख सेम हो जाती है, किसी की हाइट, चाल चलन, बोल, आवाज़ कुछ सेम हो जाता है। तो इसी को हम कहते हैं Inheritance. कुछ प्रॉपर्टीज़ पेरेंट से चाइल्ड में चले जाना Inheritance होता है बेसिकली। और यही चीज़ हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। एक child class होगी, एक पेरेंट क्लास होगी। पेरेंट क्लास की कुछ प्रॉपर्टीज़, कुछ फंक्शन child class में यूज़ करने के लिए हम यूज़ करेंगे Inheritance. और यही होता है Inheritance की कुछ प्रॉपर्टीज़ हमें यूज़ करनी है child class के अंदर, जो कि पेरेंट क्लास के अंदर है, हमारे पास चाइल्ड में डिफाइन नहीं है बट वो पेरेंट में डिफाइंड है, बट स्टिल उन फंक्शंस को हम child class के साथ में यूज़ कर पाएंगे, राइट। सो देखते हैं किस तरीके से यूज़ कर पाएंगे। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे क्लास बनाता हूँ। लेट से मेरी क्लास का नाम है यहाँ पे फ्रूट्स, राइट। और इसके अंदर मैं कंस्ट्रक्टर डिफाइन कर सकता हूँ। कोई मैंडेटरी नहीं है कि कंस्ट्रक्टर बनाओ ही बनाओ, बट हम बना रहे हैं, राइट, because इसके साथ में मुझे एक सुपर वाला जो एक फीचर है ना वो भी बताना है आपको, राइट। और यहाँ पे मैं करता हूँ कंसोल डॉट वन और इसके अंदर लिखता हूँ बेसिकली कंस्ट्रक्टर। इसको मैंने बता दिया कंस्ट्रक्टर, तो आपको समझ में आ जाएगी कंस्ट्रक्टर कब कॉल होगा। अब मैं कुछ फंक्शंस बनाता हूँ, गेट फ्रूट्स, गेट फ्रूट्स या फिर फ्रूट लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे हम रिटर्न कर सकते हैं इसके अंदर कुछ भी, कुछ भी नेम, लेट से एप्पल, यहाँ पे लिख देते हैं you got Apple, right, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये चीज़ें हमने लास्ट वाली वीडियो के अंदर भी देखी थी, राइट। देन मैं क्या करता हूँ, एक यहाँ पे एक एफ वन नाम से एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, let F one equal to new फ्रूट, राइट। ये हमने बना लिया। देन हम इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे हम बेसिकली लिखेंगे कंसोल डॉट वॉर्न और यहाँ पे कर सकते हैं हम F one dot get fruit और इस फंक्शन को हम कॉल कर लेंगे, राइट। सो यही तरीका होता है। इतना हमने लास्ट वाली वीडियो में देख लिया था, बट हम लोग स्क्रैच से पढ़ते हैं हर चीज़ तो ये ठीक रहता है। सो अब देखिए हमारे पास कंस्ट्रक्टर कॉल हो गया और यू गॉट एप्पल ये भी कॉल हो गया, ग्रेट। सो लेट्स से कि अब मेरे पास एक और क्लास है, राइट, और इसका नाम है कैटेगरी, राइट। कैटेगरी के अंदर यहाँ बेसिकली डिफाइन है कुछ प्रॉपर्टीज, लेट से कि फ्रूट्स की कैटेगरीज हैं यहाँ पे, राइट। सो हम यहाँ पे कर सकते हैं ड्राई फ्रूट, राइट, कुछ भी फ्रूट के नाम ले लो, जस्ट हम एग्जांपल ही ले रहे हैं। और यहाँ पे हम रिटर्न कर सकते हैं, let's say almond is dry fruit, right. Then let's say कुछ एक और ले सकते हैं, पॉम फॉइल, पॉम फ्रूट्स ले सकते हैं, राइट, और एप्पल एक पॉम फ्रूट होता है, return apple is pome fruit, right. अब देखो आपको पता है कि फ्रूट्स के अंदर यहाँ पे हम लोग गेट फ्रूट्स यूज़ कर पा रहे हैं। अब फ्रूट को यूज़ करना है कि मेरे पास ये फ्रूट किस टाइप का है, राइट। तो पॉम या फिर ड्राई फ्रूट यूज़ करना है, तो वो कैसे यूज़ करेगा, नहीं कर सकता, राइट। सो वो क्या करेगा, या तो हम क्या करें डायरेक्टली हम कैटेगरी वाली क्लास को कॉल करें, या फिर हम इसमें एक्सटेंड कर सकते हैं। पहले हम एक नॉर्मल तरीका देखते हैं कि कैसे हम इसको कॉल कर पा रहे हैं। यहाँ मैं बेसिकली करता हूँ let C one equal to new category, right. और जैसे मैंने यहाँ पे कंसोल करा है इसी तरीके से एक और मैं कंसोल कर सकता हूँ। यहाँ पे मैंने लिख दिया सी वन और इसके अंदर let say C one dot dry fruit, right. इसका फ़ंक्शन कॉल कर लूँगा। तो देखो अभी के लिए हमारे पास तीन कंसोल आएंगे। यहाँ पे कंस्ट्रक्टर जो आ गया यू गॉट एप्पल, ये पहले वाले के तौर एप्पल इज ड्राई फ्रूट, ये भी आ गया, राइट। सो अब मैं चाहता हूँ कि फ्रूट के साथ मैं ये पता करूँ कि किस टाइप का फ्रूट है, तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा F one dot pome fruit. ये यूज़ करने की कोशिश करता हूँ, क्या मैं कर पाऊंगा इसको? अभी के लिए मैं कमेंट कर देता हूँ, चलो पड़ा रहने दो, कोई जरूरत नहीं है, बिल्कुल नहीं कर पाऊंगा। ये मुझे एरर दे देगा, इसने मुझे एरर दिया, देखो F one is not a function, right, क्योंकि F one dot pome fruit इसके अंदर फंक्शन है नहीं फ्रूट के अंदर, बिकॉज ये इसका वो है। बट अगर इसको यूज़ करना है तो मैं इसको क्या करूँगा, एक्सटेंड कर लूँगा, और ये हो गई inheritance, extend कैटेगरी। अब मैं इसको यूज़ कर पाऊंगा। अब आप देखोगे मेरे पास कोई एरर नहीं है, राइट। और यहाँ पे ऑल राइट, सो इसने मुझे एक यहाँ पे चीज़ बताई, जस्ट यहाँ पे एक कैच है, you must call super constructor if derived class before accessing this और return from a derived constructor. इसका मतलब ये कह रहा है कि अगर आपने यहाँ पे कंस्ट्रक्टर यूज करा है ना, तो आपको पेरेंट के कंस्ट्रक्टर कॉल करना पड़ेगा सुपर कीवर्ड से। कैसे? इस तरीके से, राइट। और यही होता है हमारे पास रिएक्ट के अंदर, बिकॉज रिएक्ट आपने देखा होगा क्या करता है। देखो अब ये तीनों को तीनों यहाँ पे कॉल हो गए हैं परफेक्टली, राइट। सो रिएक्ट क्या करता है, एक्सटेंड करता है किसको, कंपोनेंट को, राइट। और उसका कंस्ट्रक्टर हम कॉल करते नहीं है, तो जैसे ही हम लोग कंस्ट्रक्टर डिफाइन करते हैं वो कह रहे हैं सुपर कॉल करो, राइट। इसी वजह से करता है वो। और अभी आप देख सकते हो कि हमने आ, यहाँ पे आ, अगर मैं इसको हटा भी दूँ, एफ वन के साथ में वॉर्म फ्रूट है उसको भी कॉल कर लिया, इवन जिसका जबकि इसका ये फंक्शन है नहीं, एक्सटेंड करके इनहेरिट करके, राइट। तो इसी को हम कहते हैं बेसिकली Inheritance. तो इस वीडियो के अंदर आपके दो क्वेश्चन बनेंगे। पहला क्वेश्चन तो ये कि कुछ लोग पूछ लेंगे कि सुपर कीवर्ड क्या होता है, तो हम ये बोल सकते हैं कि पेरेंट क्लास के कंस्ट्रक्टर को कॉल करने के लिए हम लोग सुपर कीवर्ड यूज करते हैं, राइट। सेकंड आपसे कभी ये पूछ सकता है कि ठीक है, हमने चाइल्ड के अंदर तो हम पेरेंट क्लास के फंक्शंस यूज कर लेंगे, राइट। फ्रूट के अंदर हमने क्या करा, इसका इंस्टेंस बनाया एफ वन और ऊपर वाली क्लास कैटेगरी वाली क्लास का फंक्शन हमने यूज कर लिया। क्या ये पॉसिबल है कि सी वन के अंदर, यानी कि जो इसका कैटेगरी का ऑब्जेक्ट है, सी वन के अंदर मैं फ्रूट के फंक्शन कॉल कर लूँ? बिल्कुल नहीं कर सकते। अगर आप लोग कैटेगरी एक्सटेंड फ्रूट्स करते हो ना तो कर सकते हो, बट जो हमने सिनेरियो लिखा हुआ है इसके अंदर नहीं कर पाओगे। अगर आप यहाँ पे लिखने की कोशिश करोगे C one dot get fruits, तो आपको वही एरर देगा कि फंक्शन नॉट फाउंड वाला। यहाँ पे आ सकते हो आप, देख सकते हो function get get fruit is not a function, right. यही वाला आपको एरर देगा। सो, इस तरीके से आपके दो इंटरव्यू क्वेश्चंस हो गए, आपको Inheritance का पता चल गया। कुछ क्वेश्चन हो तो मुझसे पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Bye bye.